दिल्ली के उपराज्यपाल विनय कुमार सक्सेना ने बुधवार को अरविंद केजरीवाल का इस्तीफा राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू को मंजूरी के लिए भेज दिया। साथ ही उन्होंने नई मुख्यमंत्री आतिशी के शपथ ग्रहण के लिए 21 सितंबर की तारीख का प्रस्ताव भी राष्ट्रपति को भेजा है। इधर मुख्यमंत्री पद से इस्तीफा दे चुके अरविंद केजरीवाल अपना सरकारी आवास छोड़ेंगे। आम आदमी पार्टी के सांसद संजय सिंह ने बुधवार को कहा कि हमने सुरक्षा को लेकर उनसे कहा कि सरकारी आवास ना छोड़ें, लेकिन वे नहीं माने। एक दिन पहले 17 सितंबर को आप विधायक दल की मीटिंग में आतिशी को मुख्यमंत्री चुना गया था। इसके बाद केजरीवाल ने शाम को एलजी विनय सक्सेना को अपना इस्तीफा सौंप दिया था। आप नेता संजय सिंह ने कहा, केजरीवाल अपनी सभी सरकारी सुविधाएँ छोड़ने जा रहे हैं। हम लोगों को चिंता है। केजरीवाल पर कई बार हमले हो चुके हैं। जब उनके माता पिता घर में थे, तब भी उन पर हमला हुआ था। अभी ये तय नहीं हुआ है कि केजरीवाल कहाँ रहेंगे। उन्होंने कहा कि वे जनता के बीच रहेंगे, जगह अभी तय नहीं है। दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल के बंगले और इसके कैंपस में बने ऑफिस का रिनोवेशन किया गया था। इस पर बावन दशमलव सात एक करोड़ रुपए खर्च हुए थे। उपराज्यपाल विनय सक्सेना को भेजी गई फैक्चुअल रिपोर्ट में यह जानकारी आई थी। रिपोर्ट में कहा गया है कि बंगले पर तैतीस दशमलव चार नौ करोड़ रुपए खर्च हुए हैं। वहीं उन्नीस दशमलव दो दो करोड़ रुपए उनके कैंपस ऑफिस पर खर्च हुए। उनके पुराने बंगले को गिराकर नया बंगला बनाया गया था। दिल्ली में अरविंद केजरीवाल ने 17 सितंबर की शाम को उपराज्यपाल विनय सक्सेना को सीएम पद से इस्तीफा सौंपा था। उनके साथ आतिशी और चार मंत्री मौजूद थे। इसके बाद आतिशी ने नई सरकार बनाने के लिए दावा पेश किया। उपराज्यपाल से शपथ ग्रहण की तारीख तय करने की भी मांग की। दिल्ली सरकार ने 26 और 27 सितंबर को दो दिन का विधानसभा सत्र बुलाया है।